और इसके टायर भी आप देख सकते हैं इस तरीके से बनाए गए हैं, जो कि सोयाबीन की फसल में बड़ी-बड़ी जो फसलें होती है उसमें भी आप इसमें चला सकते हैं। ये पाइप भी देख सकते हैं कितना पुराना है, यानी कि ये सालों से ये जुगाड़ यहाँ पे अमरावती में यूज हो रहा है। अब चालू कर दीजिए सर, ये देखिए दोस्तों, आज तक आपने स्प्रे के बहुत सारे जुगाड़ देखे होंगे, ट्रैक्टर के ऊपर देखा होगा, हाथ से करते हुए देखा होगा, एचटीपी इंजन से देखा होगा, मैंने बहुत सारे दिखाए। लेकिन आज हम हैं अमरावती में। अमरावती में सोयाबीन के ऊपर किस तरीके से स्प्रे हो रहा है, ये जुगाड़ देख के आप ना हैरान हो जाएंगे पक्का। मैं आपको दिखाने वाला हूं। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि ऐसे ही खतरनाक वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। और हाँ, ये वीडियो पूरा आपको देखना है। तो पहले तो मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए आगे दो बैल हैं, बीच में दादाजी बैठे हैं और उन्होंने बैठने के लिए यहाँ पे किस तरीके का सिस्टम लगाया है ये देख सकते हैं। चेयर पे कितने आराम से बैठे हैं, हाथ में देखिए रस्सी वगैरह पकड़ने के लिए सिस्टम। और क्या है कि यहाँ पे सीधा जो है बीच में देखिए जैसे बैलगाड़ी होती है वहाँ पे बीच में कनेक्ट किया है और वो रॉड जो है एंड तक आया है। और यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से 200 लीटर की टंकी फिट की गई है। 200 लीटर टंकी के ऊपर भर, दवा भरने के लिए ढक्कन दिया गया है, ये देख सकते हैं फनल टाइप में है और इसको ये पट्टी से यहाँ पे नीचे फिट किया गया है। और मैं आपको इधर से आइए, मैं आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। पहले तो आप देखिए ये है यहाँ पे इंजन। ये इंजन कितना एचपी का है? तीन तीन एचपी का ये इंजन है। उसको बेल्ट के द्वारा कनेक्ट किया है और हमारा हाई प्रेशर का जो स्प्रेइंग का सिस्टम होता है यहाँ पे एचटीपी वो लगाया गया है। यहाँ पे ये देखिए ये इनलेट है जो कि नीचे से बैरल में कनेक्ट है और बैरल में कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे फिल्टर लगाया है तो कोई कचड़ा वचड़ा आता है तो वहाँ पे कनेक्ट है। और ये सीधा यहाँ पे ये आउटलेट है और ये आउटलेट सीधा जो है यहाँ पे पाइप में आया है। और इसके टायर भी आप देख सकते हैं इस तरीके से बनाए गए हैं जो कि सोयाबीन के फसल में बड़ी बड़ी जो फसलें होती है उसमें भी आप इसमें चला सकते हैं, जो मतलब इस कद की जो घुटने तक आती है, कमर तक आती है, उसमें आसानी से। अब मैं इसकी जान दिखाता हूँ इस जुगाड़ की। यहाँ पे पीछे की तरफ क्या है कि एक स्टैंड खड़ा वाला लगा है, एक चौड़ा वाला लगा है और इसमें टोटल 11 नोजल लगाए हैं। और दोस्तों सबसे अहम बात क्या है, ये कोने से लेके वो कोने तक टोटल 22 फीट का ये जुगाड़ इतना लंबा है। और जब यहाँ पे एक नोजल देख सकते हैं, ये आप, ये प्लास्टिक के नोजल है, ये पाइप भी देख सकते हैं कितना पुराना है, यानी कि ये सालों से ये जुगाड़ यहाँ पे अमरावती में यूज़ हो रहा है। तो वाकई में कमाल का जुगाड़ है। हम जा रहे थे हमारे घर अमरावती से सांगली डिस्ट्रिक्ट की तरफ महाराष्ट्र में, तो हमने देखा कि ये कमाल का जुगाड़, हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता कि बैलों के साथ मतलब ये जुगाड़ इस्तेमाल किया जाए। अब दोस्तों हम पहले आपको लाइव डेमो दिखाते हैं और उसके बाद बताते हैं कि इसके फ़ायदे क्या है, इससे क्या-क्या होता है, कितने समय में कितना एकड़ ये निकालता है। अब चालू कर दीजिए सर। किसान भाइयों, हम जुगाड़ का लाइव डेमो तो लेने वाले हैं, लेकिन उसके पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात आपको मैं बताना चाहूँगा कि हमारे खेत में स्प्रे बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट होता है उस स्प्रे के साथ हम कौन से दवाइयों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये मिर्च की फसल है, क्या मस्त एनर्जी में है। ये देखिए क्या बढ़िया यहाँ पे मिर्च लगी है, फ्लावरिंग अच्छा है। तो ये सब इतना यहाँ पे कड़क क्यों है? क्योंकि हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है फुजिको एफ एस। ये एक प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है। हमारी फसल फुल चार्ज में, इसका कारण है ये फुजिको एफ एस।
इसीलिए दोस्तों पारिजात कंपनी के फुजिको एफएस को फसलों का चार्जर कहा जाता है। जब भी आप इसका स्प्रे करते हैं तो फसल को अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है, अच्छे न्यूट्रिशन की वजह से फसल अच्छे एनर्जी में रहती है और फसल को कोई भी स्ट्रेस नहीं आता है। और जब भी आप स्प्रे करते हैं तो फसल की इम्यूनिटी अच्छी बढ़ती है, इससे फसल खराब नहीं होती, ग्रोथ अच्छी होती है, फ्रूट सेटिंग में काफ़ी मदद हो जाती है। और दोस्तों फुजिको एफ एस एम के एल यानी कि माइक्रो काइनेटिक एनर्जी लिंक से परिपूर्ण है, जो कि पौधे की वृद्धि और विस्तार के समय भोजन में कमी रह जाने के कारण अगर कुछ पोषक तत्व नहीं मिल पाते तो उसको रिप्लेनिश यानी कि भरपाई करने में मदद करता है और पौधे की एनर्जी हर वक्त बनाए रखने में साथ देता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो उत्पादन की क्वालिटी है वो अच्छी आती है, उत्पादन अच्छा आता है और एक यूनिफॉर्म में एक जैसा आता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया फल फूल ब्रांचेस हैं, इसीलिए इसको फसलों का चार्जर कहा जाता है। मैं तो इसे किसान का चार्जर भी कहूँगा क्योंकि फसल चार्ज तो किसान चार्ज। और सबसे खास बात दोस्तों, आप इसे सभी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों फुजिको एफएस की बोतल 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल, एक लीटर में भी आती है और इसका प्रमाण है प्रति एकड़ 400 एम एल का इस्तेमाल करना है। फुजिको एफएस के साथ साथ पारिजात कंपनी के बहुत सारे अन्य प्रोडक्ट भी हैं, जैसे कि फंजीसाइड, इंसेक्टिसाइड इत्यादि। और 70 से ज़्यादा देशों में पारिजात कंपनी जो है किसान भाइयों के लिए काम कर रही है। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों मैं कॉन्टैक्ट डिटेल लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप कॉन्टैक्ट जरूर कीजिएगा। अब चालू कर दीजिए सर, ये देखिए ये चालू हो गया। ये देखिए, ये देखिए इसने दवा छिड़कना चालू कर दिया और राइट साइड में दादाजी के हाथ में लीवर है, जो उस लीवर से जो है ये स्टार्ट होता है। ये देखिए आगे जा रहा है, ये देखिए 11 नोजल दवाई छिड़काव कर रहा है, किस तरीके से कर रहा है, बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहा है। ये देख सकते हैं कवरेज देखिए कितना बढ़िया है, आपको दिख रहा होगा कितने अच्छे तरीके से, वो देखिए। और जब दवा का छिड़काव नीचे, आशुतोष भाई देखो दिखा दो यहाँ पे कैसे हो रहा है, हर एक पत्ती के ऊपर गीला गीला आ रहा है, ये देखो। और सबसे अहम बात दोस्तों, हम इस फसल में अगर ट्रैक्टर डालने की कोशिश करें तो भी नहीं डाल सकते, कोई हम अगर चलना चाहते तो वो नहीं चल सकते, हम अगर तेजी से काम नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे कितना फास्ट और तेजी से बहुत ही बढ़िया तरीके से हो रहा है वो देखिए। तो दोस्तों जैसे कि अभी हमने देखा कि ये जुगाड़ से जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से स्प्रे करते हुए जा रहा है, कवरेज भी अच्छा ले रहा है और समय की बचत भी यहाँ पे हो रही है। हम हमारे खेत में जब स्प्रे करते हैं तो क्या है, होज पाइप लेते हैं, पीछे इंजन चलाते हैं, दो टंकी लेना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे सारा तामझाम साइड में, यहाँ पे केवल बैल लेना पड़ता है, बैल जो साथ में चलते हैं, ऊपर टंकी है, इंजन सारा सिस्टम उसी के ऊपर फिट है और तेज़ी से हो जाता है। और यहाँ पे 10-10 12-12 एकड़ में घुमाने के लिए ईजी हो जाता है। यहाँ पे फार्म देखिए कितना बड़ा सोयाबीन की खेती है और इसमें दूर दूर तक अगर स्प्रे करना हो तो दिन चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पे इस जुगाड़ से जो है आधे घंटे में 2 एकड़ स्प्रे हो जाता है। और सबसे खास बात क्या है कि ये पूरा फोल्डेबल भी है, जैसे अभी इसके अंदर का पूरा पानी खत्म हो गया है तो पानी भरने के लिए कुएं पे जाएगा, तब ये इसको फोल्ड कर देंगे ताकि कहीं से भी डालने के लिए आसान हो जाएगा, जो लंबा रहेगा तो चल नहीं पाएगा। तो दोस्तों अब इसके बारे में जो फार्मर हैं, जो इस फार्म के फा-, फार्मर हैं, मनोज हांडे जी, नमस्कार जी।
नमस्कार।
तो इनसे हम डिटेल में जानकारी लेते हैं। तो हमें ये बताइए कि ये, अ, क्या-क्या इस, इसके क्या-क्या आपको फायदे होते हैं?
फ़ायदे तो बहुत है, जैसे तो मजदूरी आदमी ज़्यादा लगते हैं, अभी तीन चार आदमी लगते हैं, पूरा दिन जाता है इसमें फवारनी करने के लिए।
हम्म। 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 हाँ।
ये अभी दो तीन घंटे में हो जाता हमारा।
दो तीन घंटे में पूरा दस बारह एकड़ हो जाता है।
हाँ ये एक टाकी में कम से कम दो एकड़ हो जाता।
दो सौ लीटर में दो एकड़ हो जाता है।
दो एकड़ परफेक्ट हो जाता।
अच्छा एक चीज़ बताइए कि ये जो जुगाड़ है आप कितने सालों से इस्तेमाल कर रहे हो और इसमें खर्चा कितना है?
इसको दस साल हो गए अभी।
अच्छा।
दस साल में अभी हमने पंचावन पंचावन हज़ार का लाया था वो।
पचपन हज़ार का।
हाँ मुर्जापुर से।
और यहाँ पे ये भाड़े पे चलता है क्या?
नहीं नहीं हम खुद की खेती हमारी सौ एकड़ हम खुद की खेती में हो गया करते।
अच्छा खुद की खेती में इस्तेमाल करते हैं इसका।
हाँ।
बहुत ही बढ़िया। और क्या खास लगा कि आप यही इस्तेमाल करते हैं मतलब? और बाकी चीज़ें क्यों नहीं इस्तेमाल करते हैं? ट्रैक्टर है या और कोई चीज़ है, ब्लोअर है?
बाकी वो ट्रैक्टर का क्या है वो सोयाबीन थोड़ा मार ये हो जाता नुकसान हो जाता ना करके हम नहीं लगाते वो।
हाँ। अच्छा इससे नुकसान नहीं होता।
हाँ उसके चक्के जो छोटे छोटे हैं।
हाँ है छोटे छोटे दिख रहे हैं।
हाँ।
तो छोटे छोटे टायर है, छोटा जुगाड़ है, कॉम्पैक्ट है, इस वजह से इसी का इस्तेमाल करते हैं आप ज़्यादातर पूरे के पूरे खेती में।
हाँ ज़्यादा अच्छा हाँ। हाँ।
बहुत बढ़िया, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत बढ़िया। इतने उम्र के दादाजी है जो इस जुगाड़ को चला रहे हैं। <laughs> तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ से देख ही सकते हैं इस जुगाड़ का पूरा का पूरा अभी स्ट्रक्चर मुआयना देखिए। जैसे कि हमने आपको बताया था दादाजी यहाँ बैठे और ये एक लीवर से पूरा इसको ऑन ऑफ करते हैं और ये टायर के हाइट भी यहाँ से शायद एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे नट बोल्ट दिया है और ये पीछे के नोज़ल है, ये भी ऊपर नीचे भी कर सकते हैं और बाहर के लिए यहाँ पे सारा सिस्टम दिया गया है। तो क्या कमाल का यहाँ पे जुगाड़ है दोस्तों। इसको ना आप कम से कम बीस पच्चीस हज़ार शेयर तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हर एक फार्मर को अगर पहुँच जाएगा तो सोयाबीन में काफ़ी हेल्प हो जाएगी और बहुत सारे फसलों में जो है ये जुगाड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऐसे ही खतरनाक वीडियो हम आगे चल के भी लेते आएंगे। और दोस्तों तब तक करते रहिए मेहनत, क्योंकि वावर है तो पावर है। धन्यवाद।